किराया ले ले इतियास के पन्नों में उधारन मिलता है टोडर मल का एक बार टोडर मल ने अपनी मा से यही कह था कि मा तू हर बात पर कहती रहती है कि मा का करजा ने उतर सकता मा का करजा ने उतर सकता चल आज तेरा सारा करजा उतारूंगा, बता, कितना करजा है तेरा तुझे सोना दू, चांदी दू, हीरे दू, जवारा दू, रूप्या दू, पैसा दू, क्या दू पर तु अपना करजा ले, और मुझे अपनी इस बात से मुझत कर मैं नहीं सुनना चाहता कि तूने क्या किया मेरे लिए माने का बेटे अगर करजाई उतारना है मा का तो चल सोने चांदी रूपे पैसे थे तो करजा उतरेगा नहीं तू एक काम कर आज रात तू मेरे पास ही सो जा करजा उतर जाएगा इसने का एक रात सोने से कैसे करजा उतर जाएगा बोले कोई दिक्कत नी मेरी नजर में उतर जाएगा तो सोजा कहते हैं जब टोडरमल की माता जी ने उसे ये कहा तो रात्री में टोडरमल उस दिन अपनी मा के कक्ष में लेट गया और जब मा के कक्ष में लेटा तो कहते हैं जैसे ही मा ने देखा बेटे को नीद आनी शुरू हुई है तुरंत हिला दिया और हिला के बोली बेटा एक गिलास पानी ला देगा अब ये तो श्रद्धा के वसी भूत होकर कि आज करजा उतारने की फिराक में लेटा था जैसे ही मा ने कहा कि बेटे पानी ला देगा ये तुरंत कहता है हाँ माता जी बिल्कुल उठा एक गिलास पानी लेके आया और बड़ी शद्धा से मेरी मा तो दोनों हातों से वो पानी मा को दे दिया मा लो जल ग्रहन करो कहते मा ने एक घुट जल पिया और बाकी का जितना भी पानी पातर में बचा हुआ था सारा का सारा जिदर टोडर में लेटा हुआ था उस तरफ डाल दिया इसे गुसा तो बहुत आया पर इसने बहुत आराम से पूछा मा ये क्या कर रही हो तुम इसने का रे बेटे गलती हो गई कोई बात नहीं बुडापा है गिर गया आथ से लेट जा पागल है गिले बिस्तर में लेटा जाएगा क्या माने का बेटे कोई बात नहीं लेट जा एक ही रात की तो बात है लेट तो गया पर नींद नहीं आई गिले बिस्तर में जब बहुत देर तक कुड़ कुड़ करता रहा और बहुत देर के बाद जा करके इसकी आखे मिचनी शुरू हुई भारी हुई आखे नीद ने आकरके गेरा मा फिर देख रही थी जैसे ही आख बंद की माने फिर इला दिया बेटे पानी अब की बार वो जो पहले वाली मां, पानी, बोले हां कि भी तो पिया था तुने, कि बेटे प्यास लगी ए, पानी पे भी रोक लगाएगा क्या, उठा पानी ले क्या, ले पकड मां, दो हाथ भी गए, माजी भी गया, ले पकड मां, मा ने एक घूट पानी प्यार बाकी का पानी सारा फिर इसके बिस्तर पर गिरा दिया इसने का मा तेरा हो गया दिमाग खराब तू हो गई पागल बार बार मेरा बिस्तर गीला कर रही है एक रात सुला करके क्या करजा उतारेगी मैंने तो मोत खरीद ली पागल था मैं जो तेरा करजा उतारने चला था सत्तर बाते मा को सुना दी मा चुपचाप सुनकर के भी सेहन कर गई और फिर भी बड़े प्यार से का बेटे कोई बात नी तू लेट जा रहा मैं से कोई दिक्कत लेटा अब की बार और बिस्तर गीला था बहुत देर तक नीद नियाई पर कहते हैं जब कई घंटों के बाद घेर लिया पूरी तरह नीद ने और फिर से आखे बंद करने को हुआ तो माता ने फिर हिला दिया पकड़के बेटे पानी ओहो अब की बार तो चिला करके उठा और मा पर जलाते वे कहता है मा क्या खाके सोई थी रात ये बता पहले कुए में जाए तेरा करजा मुझे ने उतारना मैं जा रहा हूँ उपने कमड़े में मा ने कान पकड़के खीच के थपड़ मारा बोले तु मेरा करजा उतारने चला था तू एक रात मेरे कमरे में सो गया और मैंने तेरा बिस्तर गीला करके दो बार पानी मांग लिया तो तू भाग रहा है आरे जब तू छोटा था तेरा बिस्तर तो पानी से गीला है पर तु अपनी गंदगी से मेरे बिस्तर को गीला करता था और देख एक मा का त्याग मैं उस गीले बिस्तर में खुद लेटती थी और तुझे सूखे में लिटाती थी इधर बिस्तर गीला कर दिया तो इधर लिटा लिया इधर बिस्तर गीला कर दिया तो तुझे अपने सीने पर लूटा लिया मैं सारी रात तेरी गंदगी में लेटती थी पर कभी तुझे उठा करके फैका नहीं मैंने दो बार पानी मांगा तो तुझे क्रोध आ रहा है तू रात में कभी पानी मांगता, कभी दूद मांगता, कभी नहीं सोता, तो सारी रात सीने से लगा करके आंगर में टैलती रहती थी, तू मा का करजा उतारेगा बेटे, एक जनम तो छोड़, कई जनम भी ले ले, पर मा का करजा उतार नहीं सकता, और किसी को अगर उतारना युदून से यह अभ़ी यह हो देखो मावाप का रेंड तो मावास बन के इंपवे लगता है कि इसलिए कही जग zar dat यह बोल देती यह कि तुमने हमारे लिए क्या क्या है तो समझदार मावाप कहते विष्ञादों से बेटे हमने तो तेरे लिए इतना कर भी दिया जिस दिन अपनों के लिए कर देगा उस दिन बता देगा है ना